हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल चिली तड़का में स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ kalakand. इस मिठाई बहुत ही टेस्टी होता है और दो तीन सामान में आसानी से बन जाता है। अब शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, ग्रेट करके लिया है, ग्रेटर में ग्रेट कर लिया। आप मिक्सी में भी बिना पानी दिए ऐसे ही दरदरा पीस सकते हो। अब मिठाई बनाने के लिए एक लीटर दूध लिया है, इसको उबालेंगे। आप दूध डालने से पहले थोड़ा कढ़ाई को धो ले, नहीं तो थोड़ा पानी डालकर दूध डाले, नीचे से चिपकेगा नहीं। अब इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। जब दूध आधा हो जाए, रिड्यूस होकर पनीर को डाल देंगे, जो ग्रेट किया हुआ पनीर को डाल देंगे। ऐसे ही चलाते रहेंगे, गाढ़ा होने तक चलाते रहेंगे। अब दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है। taste के हिसाब से चीनी डालेंगे। जितना मीठा खाना पसंद करते हो उसी हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ डाल दिया तो सडनली टेम्परेचर लो हो जाएगा। चीनी डालकर ऐसे ही चलाते रहेंगे, कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से लग जाएगा, जला हुआ स्मेल आएगा। इसको बनाने में हाई फ्लेम में पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। बहुत ज़्यादा छिड़क रहा है, ध्यान से चलाएं, नहीं तो आपके सामने एक ढक्कन भी रख सकते हो। अब इसमें एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और ऐसे ही चलाते रहेंगे। और थोड़ा गाढ़ा होने तक कुक करेंगे। कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे लग जाएगा और जला हुआ स्मेल आएगा। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हो गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। रेडी हो गया।
अब एक ट्रे लेंगे, उसमें थोड़ा सा घी डालकर ग्रीस कर लेंगे। अब इसको डाल देंगे। चारों तरफ़ प्लेन कर लेंगे। थोड़ा सा घी लगाकर इसके ऊपर प्लेन कर लेंगे। अब थोड़ा सा कटी हुई ड्राई नट्स डाल देंगे। इसको पाँच छः घंटे के लिए ऐसे ही रूम टेम्परेचर में छोड़ देंगे। नहीं तो ये रूम टेम्परेचर में आने के बाद आधा घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हो। अब चार पाँच घंटे के बाद इसको कट करेंगे। अब रेडी हो गया kalakand. बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे घर पर ट्राई कर सकते हो। आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।